हेलो दोस्तों जैसे कि मैं आपको हमेशा कहते रहता हूँ coin dcx अपने यूजर्स के लिए कुछ ना कुछ ओफर लेकर आते रहता है तो इस बार भी coin dcx अपने यूजर्स के लिए एक नया ओफर लेकर आया है और इस ओफर का नाम है crypto listing festival तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको Crypto Listing Festival के बारे में बताऊंगा दोस्तों सबसे पहले तो आपका स्वागत है DigiTalk में दोस्तों CoinDCS Crypto Listing Festival के बारे में बताने से पहले दो important बात कहनी थे जो पिछला CoinDCS के quiz से related है पहला तो ये कि इसका जो winner है वो announce किया जाएगा 14th of December को दूसरी बात ये कि कुछ users को ये quiz नहीं दीख रहा है तो उनके लिए मैं बता दूँ कि आप अपने homepage में जाएं अगर वहाँ नहीं मिल रहा है तो आप अपने homepage के नीचे में देखोगे कि वहाँ पे investment वाला एक button होगा उसको click करें उसके गाद आपका portfolio open होगा और portfolio में जहाँ पे आपका total जो investment, return और percentage gain loss दिखाता है वहीं उसके नीचे में आपको वो quiz दिखेगा वहाँ भी अगर नहीं देख रहा है तो फिर आप जो है customer care से बात करें या फिर app को update करें तो चलो दोस्तों अब हम बात करते हैं क्रिप्टो लिस्टिंग festival के बारे में कि ये crypto listing festival क्या है और इसके तहज्यो किन की new users को क्या क्या मिलेगा क्या क्या offer है वो सभी details में बात करते हैं और ये offer को कैसे grab करें इसके भी बारे में हम बात करेंगे तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर crypto listing festival के बारे में बात करूँ तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये offer कब से start होगा और कब तक चलेगा तो ये offer आप जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो 9 December को start होगा और 15 December तक चलेगा ये total 7 दिन का offer होगा अब यहाँ पर basically क्या होगा कि total 29 sorry 21 किरिब 2 coins जो है जो की coin DCX द्वारा जो है verify किया गया है उसमें आपको 20 लाख रुपिय तक का award जितने का मौका मिलेगा अब ये award कैसे मिलेगा क्या मिलेगा उसके बारे में हम बात करते हैं तो दोस्तों 20 लाख रुपिय तक का award जितने के लिए आपको basically जो है coin DCX जितने भी नए coins को list किया है उसमें आपको invest करना होगा अब ये कितना invest करना होगा किन-किन coins में invest करना होगा ये सभी details coin DCX अभी तक नहीं बताया है या फिर कितने दिनों तक hold करना होगा इन सभी details को coin DCX कह रहा है कि आपको इन सभी चीज़ के लिए basically आपको तीन चीज़ करना होगा वो तीन चीज़ ये है कि आपको जो है coin DCX के जितने भी social networking sites से उनको follow करना होगा फिर उसके बाद जो है आपको अपने account में पैसे हमेशा रखना होगा और फिर इनत्यार करना होगा notifications का जो कि वो अपने social networking sites में notified करेगा अपने users को जो भी उसको follow करेंगे और basically जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते listing festival hold and win अब ये basically hold नहीं लिखावा ये जो है hodl hold है और इसका मतलब holding से ही related होता है hodl hold वाला जो term है basically दोस्तों ये crypto investors के द्वारा use किया जाता है जिसका मतलब होता है कि चाहे coins का price कितना भी उपर नीचे हो जाए आपको basically उसे sell नहीं करना उसे hold करके रखना है तो coin dcx का एक ये motive होगा कि अपने users को boost कर रहा होगा कि आप coins के price यतने भी उपर नीचे हों basically आप इसे hold करके market को देखके तुरंत sale या buy नहीं करें basically जो भी coins आप खरीद रहें इसको long term के लिए hold करें तो उमीद करता हूँ दोस्तों ये video अच्छा लगा होगा अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब डिजी टॉक फोर मोर वीडियो थैंक यू